नमस्कार, मैं हूँ आचार्य Bhushan kaushal. Astro Tak में मुझे आप देख रहे हैं। मैं बताने वाला हूँ आपको कि साल का पहला सूर्य ग्रहण है, 2019 का पहला सूर्य ग्रहण। पाँच ग्रहण इस बार आने वाले हैं, दो सूर्य ग्रहण, दो चंद्र ग्रहण और एक फिर एक चंद्र ग्रहण। तो ये जो सूर्य ग्रहण है, पहला जो चंद्र सूर्य ग्रहण है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, साल के शुरुआत में भी आ गया है। तो ये ग्रहण जो है सूर्य पर, ये आंशिक है। आंशिक का बुरा असर ज़्यादा होता है। अगर पूर्ण चंद्र ग्रहण हो तो उतना असर बुरा नहीं होता है जितना कि आंशिक सा होता है, यानी कि खंडग्रास सूर्य ग्रहण पे ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो मैं कुछ पांच ऐसे ऐसे आसान आसान से उपाय बताने वाला हूं ताकि आप कितना भी सूर्य आपका नीच का हो, शत्रु राशि में हो, आपकी कितनी भी मुसीबत चल रही हो, परेशानी चल रही हो, आपके ऊपर कर्जा हो गया हो, आपके ऊपर परेशानी आ गई, आपकी शादी नहीं हो पा रही, आपके संतान नहीं हो पा रही, आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग बीमार हैं, आपके लिए आपको सम्मान नहीं मिल रहा, ऑफिस में आपका प्रमोशन नहीं हो रहा है, ये सब चीज़ें इस दौरान बहुत गड़बड़ हो सकती हैं, सभी राशियों पर ये हो सकता है। तो क्यों ना हम सावधानी बरत लें। हम पांच सावधानी के बारे में आपको बताएंगे, पांच ग्रहण के बाद उपाय के बारे में। यानी ग्रहण कितने बजे शुरू होगा? सुबह पाँच बज के चार मिनट को, रविवार को छः जनवरी को होगा। सुबह पाँच बज के चार मिनट से लेकर के नौ बज के अट्ठारह मिनट तक रविवार को ग्रहण है। ग्रहण जब समाप्त हो जाएगा तो पांच ऐसी कौन सी चीज़ें करें जिससे आपके ग्रह चाहे कितने भी खराब हो, कितने भी राहु की दशा हो, सूर्य की नीच के सूर्य की महादशा हो, सूर्य नीच का हो या शनि की महादशा हो, शनि की साढ़े साती हो, फिर भी आप पे कोई बुरा असर नहीं पड़ेगा इस ग्रहण का। इसके लिए मैं पांच चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। पहला उपाय ये है कि आप गंगा जल अपने ऊपर डाल करके, माने पानी में गंगा जल डाल के स्नान करेंगे नौ बजे के बाद। ग्रहण थोड़ा गर्म पानी, अगर ठंड का समय है, बहुत ठंड भी तो बहुत पड़ने वाली है क्योंकि बर्फबारी बहुत तेज होगी, ठंडी शीतलहरी चलेगी, बहुत ही ठंड होने वाला कि ठंड के मौसम में जब ग्रहण होता है तो मौसम बिगड़ता है। ऑलरेडी बहुत सारी पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी चल रही है, आज भी जम्मू कश्मीर में बहुत बर्फबारी हुई है और आगे भी जितने भी हिली स्टेशंस हैं, हिल हैं, मतलब जितने भी पहाड़ हैं, पहाड़ी प्रदेश हैं, वहाँ पे बहुत ठंड पड़ने वाली है, बर्फबारी भी होने वाली है। तो क्योंकि एकदम ऐसा लगेगा जैसे आइस एज आ गया है, एकदम से जैसे लगेगा बर्फ़ का तूफान आ गया हो, ऐसा होने वाला है। और पूरी मैदानी इलाकों में भी बहुत शीतलहरी फैलेगी। तो इसलिए पहला उपाय तो सेहत होता है। अपनी सेहत की रक्षा के लिए पहला उपाय आपको करना क्या है? पहला उपाय ये करना है कि आप अपने खाने पीने का सामान सारा जुटा लीजिए, घर में अगर आप आग तापते हैं तो आग के लिए अपना लकड़ी वगैरह का इंतजाम कर लेंगे, और हो सकता है बिजली चली जाए तो बिजली से भी बचने के लिए आप जो भी दिया जलाना हो, लालटेन जलाना हो, उसका तेल है, लालटेन का इंतजाम, टॉर्च का इंतजाम, ये सब सब कर लीजिए आप। और उसके बाद जो है आप अपने आप को ध्यान रखिए और सूर्य को जप जप कीजिए, सूर्य का जाप ओम घृणी आदित्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, ये सब करेंगे और आप जरूर उसमें फ़ायदा होगा आपको। और इन चीज़ से और लाल वस्त्र जरूर पहने आप, तो ये तो आपके लिए रहेगा। ग्रहण के बाद स्नान करेंगे, गंगा जल डाल करके, उसके बाद पूजा पाठ करेंगे, पूरे मंदिर को साफ करेंगे। साफ करने के बाद वहाँ पे भगवान को भोग लगाएंगे, बैठ करके वहाँ पे सूर्य का जाप करेंगे। और देखिए सूर्य जो है विष्णु भगवान के कारक माने जाते हैं, विष्णु भगवान ही सूर्य का कारक है। विष्णु भगवान प्रसन्न होंगे क्योंकि विष्णु भगवान जिस तरह से जगत के पालनहार हैं, भोजन, कपड़ा, मकान, सेहत सब कुछ हमारे जीवन में अच्छा करने के लिए धन दौलत चाहिए, वो सब विष्णु भगवान ही देते हैं। और विष्णु भगवान सूर्य का कारक है। सूर्य आपका अच्छा है तो आपको सब कुछ अच्छा मिलेगा, विष्णु भगवान की कृपा मिलेगी। सूर्य गड़बड़ हुआ, विष्णु भगवान की कृपा रुक जाती है। तो आपको क्या करना है, विष्णु भगवान के मंत्र का जाप करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम, चाहे गायत्री, गायत्री मंत्र का जाप करें, भूर्भुवः स्वः वितुर्वर्णे भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। तो ये आप मंत्रों का जाप करेंगे। और इस तरह से करने के बाद भगवान को भोग लगा के उसके बाद पूरे घर में गंगा जल छिड़क करके शुद्ध करने के बाद अपने नए अच्छे वस्त्र पहन करके आप मंदिर जाइएगा। मंदिर जा करके आपको सूर्य की चीज़ें दान करनी है, जैसे गुड़ दान करें, नारियल दान करें, तांबे का पात्र दान करें, ये सब आपको दान करना है। और कर करके उसके बाद आप घर में आएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और आज के दिन क्या-क्या करना है, देखिए जो खाने पीने की आपकी सामग्री है उसमें भी सूर्य के ही बलवान हो। जैसे आप चावल नहीं खाएंगे, चावल ठंड भी होती है और ठंड बहुत पड़ने वाली है, चावल नहीं खाएंगे, आप आटे का प्रयोग करेंगे, वो भी गेहूं के आटा। गेहूं किसका होता है? सूर्य का होता है। आप जरूर दोनों टाइम गेहूं के प्रयोग करेंगे, गेहूं के आटे का प्रयोग करेंगे, चाहे पूड़ी बना के खाएं, चाहे रोटी बना के खाएं, चाहे पराठे बना के खाएं, इसका प्रयोग करेंगे। साथ में गुड़ का सेवन अवश्य करना है। गुड़ का सेवन करने से सूर्य बलवान होगा और कोई भी ग्रह का बुरा असर नहीं पड़ेगा। इसके अलावा आप चाहे तो नारियल का भी सेवन कर सकते हैं, नारियल भी सूर्य का ही कारक होता है। और लाल वस्त्र पहन के रखेंगे पंद्रह दिन तक, अगर कोशिश करें लाल तिलक लगाएंगे, नहीं लाल चंदन आपके पास हो तो लाल चंदन का तिलक लगाएं पंद्रह दिन तक लगातार, ताकि कोई भी सूर्य ग्रहण का बुरा प्रभाव आपके ऊपर ना पड़े।
और जो महिलाएं जो है अपने संतान की रक्षा करना चाहती हैं और अगर कोई जो सरकारी नौकरी करते हैं या विदेश में मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी करते हैं, उनको तो खासकर ख्याल रखना पड़ेगा, बच्चों का ख्याल रखना पड़ेगा, अपनी नौकरी का ख्याल रखना पड़ेगा, सरकारी नौकरी का ख्याल रखना पड़ेगा। मिथ्या आरोप लग सकते हैं उन पर, कोई आरोप संगीन आरोप भी लग सकता है। तो आपको पंद्रह दिन तक ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिससे आपकी बदनामी हो और सरकारी नौकरी में कोई खतरा हो, विदेशी कंपनी में नौकरी करते हैं वहाँ कोई खतरा हो, ये सब सावधानी बरतनी पड़ेगी। और उसके लिए मैं सीधा सीधा उपाय बताऊंगा कि सुबह सूर्य को लाल मिर्च डाल करके थोड़े से सूर्य को जल चढ़ा दीजिए, ओम सूर्याय नमः, ओम घृणि आदित्याय नमः का जाप कर लीजिए, सब ठीक होगा। तो ये है ग्रहण के बाद आपको खास ध्यान रखना है, इसका आप पालन करेंगे तो आपके जीवन में कोई कठिनाई नहीं आएगी। आज मुझे आप इजाज़त दो, नमस्कार, राम राम।